फरीदाबाद में करवा चौथ के त्योहार को महिलाएँ धूमधाम से मना रही हैं। इंडिया न्यूज से व्रत रख रही महिलाओं ने खास बातचीत की। क्या महत्व है इस पारंपरिक त्योहार का, सुनिए।
करवा चौथ यानी पति पत्नी के बीच एक दूसरे के प्रति समर का समर्पण का त्यौहार और पारंपरिक ये त्यौहार यहाँ आप देख सकते हैं। महिलाएँ इस करवा चौथ के त्यौहार को मनाती हुई दिखी जा सकती हैं कि करुए हाथों में लिए हुए हैं। कहानी इन्होंने सुनी है, इनसे बात भी कर लेते हैं। ये एक बड़ा पारंपरिक त्यौहार है, सदियों से चला आ रहा है। मान्यता क्या है इस त्यौहार की?
सुहागनें औरतें इस व्रत को करती हैं और सब मिलजुल के सब कहानी सुनाते हैं।
जी।
और इसमें लंबी मतलब उम्र लंबी हो इसलिए सारी पत्नियाँ अपने पति की कामनाएँ मांगती हैं।
दीर्घायु की कामना करते हैं, लेकिन सजने संवरने का एक शौक इस दिन का होता है, एक अपना अपना उत्साह होता है, क्या कहेंगे?
हाँ जी, शौक तो होता है। साल भर का एक त्यौहार होता है हमारा, इसलिए हमें खुशी होती है अपने संवरने सजने की।
क्या महत्व है इसका?
इसका महत्व यह है कि इसके पीछे एक बहुत पुरानी कथा है करवा नाम की।
जी जी।
तो उसी के अकॉर्डिंग हिंदू धर्म में ये सब औरतों का सबसे फ़ेमस त्यौहार है। इस दिन औरतें सोलह श्रृंगार करती हैं, अपने पति के लिए लंबी उम्र की दुआ करती हैं और कुछ कई जगहों पे तो पंजाबी लोग इसमें सरगी भी खाते हैं सुबह सुबह, उसके बाद उनका फास्ट स्टार्ट हो जाता है।
सरगी का आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन कोरोना भी बीच में आया है। कोरोना के बीच में ये त्यौहार इतना बड़ा महिलाओं के लिए ख़ास तौर से कैसे मना रही हैं इस बार?
इस बार भी ये बहुत ज़ोर शोर से ही मनाया जा रहा है क्योंकि घर में ये सुहागन का व्रत है। सुहागिन अपने लिए, अपने पति की दीर्घायु के लिए व्रत रखती हैं और ये अपने घर के अंदर कर रहे हैं। अगर बाहर नहीं जा रहे हैं तो अपने घर के अंदर ही बहुत ज़ोर शोर से बहुत अच्छी तरह से मनाया जा रहा है त्यौहार।
हमने देखा है बाज़ारों में इस त्यौहार को लेकर हर साल बड़ा उत्साह रहता था महिलाओं में, लेकिन इस बार जो मेहंदी की बात करें या ब्यूटिशियन वो घर पे बुलाई हैं महिलाओं ने, क्या कुछ लगता है फ़र्क पड़ा है कोरोना का?
देखिए, फ़र्क तो पड़ा है क्योंकि कोरोना एक बहुत ही भयंकर महामारी है और इसमें सब जगह लॉकडाउन लगा हुआ है, सबको घर के अंदर ही अपने सारे तीज त्यौहार मनाने हैं। लेकिन ये करवा चौथ का तो त्यौहार है, लेकिन इस पर कोई असर नहीं पड़ा है। चाहे बेशक हमें मेहंदी लगाने के लिए बाहर ना जाना पड़े, लेकिन हमने घरों में ही मेहंदी पूरा उत्साह है, पूरा हम देखो सारी सोलह श्रृंगार करके खूब खुशियाँ मना रहे हैं इस त्यौहार की और बहुत अच्छा भी लग रहा है।
उत्साह पूरा है। पति की दीर्घायु की कामना तो करते ही हैं इस दिन, लेकिन कोरोना से भी बचने के लिए कोई प्रार्थना?
कोरोना के बचने के लिए यही कह रहे हैं कि अपने आप को भी अब ठीक रखो और दूसरों का भी ध्यान रखो, क्योंकि कोरोना की वजह से ये महामारी तो फिर से जैसे बहुत दिनों से ही फैली हुई है। हम लोग इसके लिए जागरूक भी करवा रहे हैं, लेकिन त्यौहार तो हमारे ये है कि घर बैठ के ही सारे करने पड़ेंगे। जैसे कि अब करवा चौथ है, करवा चौथ के दिन भी हम लोगों को बाहर मेहंदी लगवाने जो नहीं गए हैं, घर पे ही हमने थोड़ा बहुत कराया। जैसे हम पंजाबी हैं, सरदार हैं, तो सरगी भी सुबह खाई है और अब अपने घर पे ही हम कथा भी सुनेंगे और इसके अलावा ज़्यादा नहीं, अपने घर पे ही करेंगे जो भी।
माता जी कितने साल से व्रत रख रही हैं ये आप?
मैं बत्तीस साल से फिर
बत्तीस साल आपको हो गए पति की दीर्घायु की कामना करते करते, क्या लग रहा है इस बार कुछ अलग दिख रहा है क्या?
नहीं, ऐसा कुछ खास अलग नहीं दिख रहा है, लेकिन है रोमांच का तो वैसा ही है, लेकिन थोड़ा मतलब ये बाहर जाने की बजाय अपने घर में ही ज़्यादा उत्सव मना रहे हैं।
बड़ा मुश्किल रहा होगा इस बार, क्योंकि हर बार आप बाजार जाते होंगे। कौन सा करवा चौथ है इस बार आपका और कैसा अलग, किस लिए अलग है इस बार?
तीसरा आएगा और क्या कहते हैं
बाजार नहीं जा पाए या गए थे?
नहीं जा पाएँगे हाँ।
तो, तो इस बार जो श्रृंगार किया है वो घर पे ही रहकर किया है?
हाँ, घर पे रह के किया है।
तो क्या मानते हैं इसका महत्व, कुछ बता पाएँ आप?
ये पति के आयु के लिए रखते हैंगे ताकि सातों जन्म तक साथ रहें।
जी, तो बिल्कुल देखिए, ये कहीं ना कहीं जो करवा चौथ का जो त्यौहार है, पर्व है, एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव पैदा हो और कहीं ना कहीं जो पति की दीर्घायु के साथ साथ में जिस तरह से महिलाएं जो व्रत जिन्होंने रखा है, साफ तौर से कहती दिखाई दे रही कि ये सात जन्मों के बंधन का एक पर्व है। फरीदाबाद से देवेंद्र कौशिक।